नमस्कार दोस्तों एक वार फिर हमारे यूटुब चैनल में आप लोगों का हर दिक स्वागत है लेट अफ्ट अप्टेड निकल कर आई है कि केंद्रे करमचारियों के लिए आई बूरी खबर नहीं मिलेगा ठारा महीने का डिये एरियर तो दोस्तों हम आपको सब डिटेल मे बताएंगे कि सरकार ने केंद्रे करमचारियों का जो बकाड़ी एरियर है वो देने से क्यों मना कर दिया अगर आप मारे चैनल पर फफ टाइम विजिट कर रहे तो चैनल को लाइक कर दीजिए सब्सक्राइब कर दीजिए साथी साथवल आइकन को भी मजा दीजिए तक कि या पैंशन से समधी जितने भी नहीं हो जाती है उनकी नोट के सन आप लोगों के पास तुरंद पो उसके तो करता है विडियो को फटार्ट बिना किसी देरी के दोस्तों केंदर सरकार के करमचारियों के लिए बूरी खबर आई है केंदर सरकार ने कोविड नाइंटिन के दोरान करमचारियों और पैंशन भोगों के डिये को आठारा महिने से रोक दिया था दरसल केंदरे करमचारियों को आठारा महिने के एरियर महिगाई बत्ते का प दोस्तों केंद्रे क्रमचारी को 18 महीने के एरियर महिगाई बत्ते का पेमेंट नहीं दिया जाएगा। केंद्र सरकार ने का है कि वह केंद्री क्रमचारी को 18 महीने तक महिगाई बत्ता नहीं देगी जो कोविड-19 के चलते रोका गया था। किंदर सरकार ने COVID-19 के दुरां किंदर सरकार के करमचारी और पेंशन भोगियों के डिये के बकाया को 18 महीने के लिए रोक दिया था किंदर सरकार ने अपने फैसले को सही ठहराते हुए लोगशभा में जबाब दिया लोगशभा में एक जबाब में केंदरिये वित रैजिय मंत्री पंका चोधरिये का है कि केंदर सरकार के करमचारी और पेंशन भोगियों को महिंगाई बत्ता और महिंगाई रात की तीन किस्ते फ्रीज करने का फैसला एक जनवरी से लिया जाएगा एक जनवरी दोजार बीस एक जुलाई दोजार बीस और एक जनवरी दोजार एकिस को कोविड नाइंटिन के कान डिये नहीं बढ़ाया गया था यह निरने इसलिए लिया गया था ताकि सरकारी पैसे पर कम दबाव पड़ें 18 महीने तक डिये और डियार फ्रीज करने से केंदर सरकार का काफी पैसा बच गया था दोफ्तों लोग सबा में सरकार ने एक लिखित परसन पूछा गया था क्या सरकार की कोविड नाइंटिन के कान रोके गए डिये और डियार को जारी करने की कोई योजना है यदि हाँ तो सरकार बचा हुआ पैसा कब तक जारी करेगी हालंकी जबाब में कहा गया कि सरकार काठारा महीने के डी ए आरियर देने का फिलाल कोई भी प्लैन नहीं है तो दोस्तों आज के लिए इतना ही मिलते नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जय है भारत